जैसे ही हम Basicjapanese language से थोड़ा सा एडवांस में या मैं कहूँगा कि इंटरमीडिएट की तरफ बढ़ते हैं तो कुछ ऐसे पैटर्न्स जो कि बेसिक के वर्ड से ही बने हैं लेकिन हमें थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहे हैं। आज इसी तरह का पैटर्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इस पैटर्न का नाम है कोतो गा आरिमास। अगर हम वर्ड्स को पहले थोड़ा सा ट्रांसलेट कर लें तो कोतो का मतलब होता है थिंग, मैटर, फैक्ट, यानी कि ये चीज़, और गा आरिमास अगर आपने बेसिक लैंग्वेज सीखी है तो इसका मतलब होता है है, यानी कि ये चीज़ है। इसका मतलब है कि ये चीज़ हुई हुई है, यानी कि ये एक्सपीरियंस मुझे ऑलरेडी है। तो चलिए शुरू करते हैं। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। Let's start.
मैं मधुसूदन और आज के इस नई वीडियो में हम सीखने वाले हैं एक नया पैटर्न जो कि है ता कोतोगा अरिमास। ता कोतोगा अरिमास, सबसे पहले हम इसको यूज़ करते हैं एक वर्ब की ता फॉर्म के साथ। ता फॉर्म क्या होती है? एक पास्ट फॉर्म जो कि एक एक्शन को बताती है कि वो हो चुका है ऑलरेडी। उस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए हम यूज़ करते हैं ता फॉर्म। तो जब हम ता कोतो का अरिमास बोलते हैं, कोतो का हमने मतलब पहले भी सीख रखा है, कोतो मतलब एक मैटर, एक फैक्ट, एक बात को बताने के लिए, और अरिमास मतलब है। तो यानी अगर हम किसी भी वर्ब के सामने ता कोतो का अरिमास बोलते हैं तो हम बोलते हैं कि हमें उस चीज़ का एक्सपीरियंस है, मतलब वो चीज़ पहले हो चुकी है हमारे साथ में। एक इंडिविजुअलिस्टिक लेवल पे बोला जाता है ये यूजुअली पैटर्न एक एक्सपीरियंस को डिस्क्राइब करने के लिए। सबसे पहले चलिए एग्जाम्पल से इसको सीख लेते हैं। पहला है सुशी ओ ताबेता कोतोगा अरिमास, यानी कि मेरे को सुशी खाने का एक्सपीरियंस है। यानी हो सकता है कि इसने लाइफ में एक बार तो एक बार या दो बार ही भी चाहे अगर खाई हो सुशी तो, लेकिन एक्सपीरियंस है, तो हम इसे भी एक पैटर्न की तरह भी बोल सकते हैं। सेकंड है शिमुरा है इत्ता कोतोगा अरिमास, यानी मुझे शिमला जाने का एक्सपीरियंस हो चुका है। अगला है निहोन गो ओ ओशिएता कोतोगा अरिमास, यानी मैंने Japanese language को पढ़ाने का एक्सपीरियंस है मेरे पास। इस चीज़ को एक्सप्लेन करते हैं ये हमारा ता कोतोगा अरिमास पैटर्न। एक चीज़ जो हमारे को पॉइंट हमें याद रखना है कि ये जो ता कोतोगा अरिमास पैटर्न है ये पास्ट एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब करने के लिए ही यूज़ होता है यूजुअली। लेकिन हाँ, आप इसको, मैंने ये चीज़ करी हुई है, मेरे को इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, ये दोनों सेम ही चीज़ है, इसलिए आप उसमें के भी डिस्क्राइब करने के लिए बोल सकते हैं। जैसे कि अभी मैं आपको दो हिंदी के सेंटेंसेस बताता हूँ जो आप कमेंट सेक्शन में आपको ट्रांसलेट करने हैं, ताकि आप भी इस पैटर्न को और अच्छे से ग्रेस्प कर पाएँ। सबसे पहले कि मैं जापानीज़ मूवी देख चुका हूँ, मैंने जापानीज़ डिश को खाया हुआ है। ये सब आप, आप लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में।
मैं उम्मीद करता हूँ इस पैटर्न को आपने अब सीख लिया होगा और इसी तरह के अलग-अलग पैटर्न्स के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं या हमें पर्सनल मैसेज करके, फ़ोन नंबर दिए हुए फ़ोन नंबर पर मैसेज करके या कॉल करके पूछ सकते हैं। और साथ के साथ आप जा सकते हैं nihongomax डॉट कॉम पर, जिस पर आपको इसी तरह के पैटर्न्स बेसिक से लेकर एडवांस तक, एन फाइव से लेकर एन वन तक सारा सारा मटेरियल मेरी, अ, सारी एक्सप्लेनेशन के साथ, हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ मिल जाएगा। Thank you so much.